तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 6 subject Sanskrit last year annual paper को विद सॉल्यूशन। ऐसे ही पैटर्न में आपको पेपर मिलेगा, अच्छे से देख लो, समझ लो, ताकि किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। इससे पहले मैंने प्रैक्टिस पेपर अपलोड कर दिया है, आप चैनल पर विजिट करके वहां से आप प्रैक्टिस पेपर की तैयारी कर सकते हो। काफ़ी क्वेश्चन उसमें से भी मिलेंगे आपको, ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखना। अधोलिखितम अनुच्छेदम पठित्वा यथा निर्देशम उत्तरत। अनुच्छेद को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। जैसे कि पहला क्वेश्चन मिलेगा एक पदेन उत्तरत, इसका मतलब होता है केवल एक शब्द में आंसर देना है। यहाँ लिखा केवलम प्रश्न त्रयम, कोई तीन प्रश्न करने हैं, चार दिया गया है। तो जैसे एक पदेन का मतलब क्या होता है, पहला क्वेश्चन है अस्माकम देशः कः, तो ध्यान से ढूंढो पूरी लाइन मिलेगी। अस्माकम देशः भारतम अस्ति, एक शब्द में क्या मिला, भारतम, तो आंसर हो गया एक शब्द का, ठीक। एक पदेन का मतलब एक शब्द, आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन, भारत देशे कीदृशः अस्ति, तो ढूंढो, लिखा भारत देशे सुविशालः अस्ति, भारत देशः सेम लिखा है, कीदृशः पर सुविशालः अस्ति पर अस्ति, तो एक शब्द का आंसर हो गया सुविशाला। भारत देशः कीदृशः अस्ति, तो इसका आंसर होगा सुविशाला, एक शब्द का आंसर हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखना ताकि समझ में आ जाए। अगला, परतंत्रता पासे कः बद्धः, अब ढूंढो, लाइन पूरी मिलेगी, परेशान मत होना, यही आपको आंसर मिल जाएगा। ये लिखा है परतंत्रता पासे बद्धा, इससे पहले पूरी लाइन जोड़ो, भारतम परतंत्रता पासे बद्धा, तो एक शब्द का आंसर आ गया भारतम, ठीक है। तो एक शब्द में आंसर लिखोगे यहाँ पर आप भारतम। अगला, अगला भारतस्य उत्तर दिशायाम कः अस्ति, भारत के उत्तरी दिशा में क्या है, तो यहाँ लिखा है अस्य उत्तर दिशायाम देवतात्मा हिमालयः अस्ति, एक शब्द का आंसर हो गया हिमालय, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखोगे हिमालय, तो यहाँ पर लिखा गया हिमालय, यहाँ पर लिखा गया हिमालय, ठीक है। आगे देखो, पूर्ण वाक्य अनुत्तरत, इसका मतलब पूरी लाइन उतार देना है, एक शब्द में आंसर नहीं देना है। लिखा है केवलम प्रश्न एकम, दोनों में से कोई एक ही करना होगा आपको, मैंने तो दोनों आपको बता दिया है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है प्राचीन काले कः विश्वगुरु आसीत, ढूंढो पूरी लाइन मिलेगी कहीं ना कहीं पैराग्राफ में। तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, ध्यान से देखो, ये लिखा प्राचीन काले अयम देशा विश्वगुरु आसीत, तो यहाँ से लेके पूरा उतार देना, प्राचीन काले से लेकर आसीत तक, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा, क्लियर है। तो यहाँ पर लिखा गया अस्य पर भारतम भी लिख सकते हो, हमारा देश भारत है वो भी लिख सकते हो। अगला, इदानीम कस्य सकारात्मकः समयः आरब्धः, तो ढूंढो आधे से ज़्यादा लाइन मिलेगी।
ये लिखा है इदानीं पुनः भारतस्य सकारात्मकम समयः आरब्धः, तो यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक उतार देना पूर्ण विराम तक पूरी लाइन, तो ये आपका पूर्ण वाक्य हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर वही आंसर लिखा गया है। ये बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखो। अगला क्वेश्चन थर्ड है, अधोलिखित प्रश्नेभ्यः शुद्धम विकल्पम चिनुत, यानी उपयुक्त विकल्प का चुनाव करना है। केवलम प्रश्न द्वयम, कोई दो प्रश्न करने हैं। तो पहला क्वेश्चन है भारता मध्यकाले कस्मिन् पासे बद्धा, तो इसमें राइट आंसर है आ परतंत्रता। अगला भविष्यति इस पदे कह लकारत, लट लकार आपने, लोट लकार, लिट लकार आपने लकार याद किया होगा, तो इसमें लिट है। ठीक है, अगला विश्वगुरु इत शब्दे किम लिंगम, तो विश्वगुरु पुल्लिंग शब्द है, तो पुल्लिंग राइट है। ठीक है, आगे देखो अगला क्वेश्चन, अस्य गद्यांशस्य समुचितम शीर्षकम लिखत, इस पूरे गद्यांश का शीर्षक लिखना है, तो इसका शीर्षक है अस्माकम देशः भारतम। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे अस्माकम देशः। ठीक है, अब देखो सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट हो गया, ध्यान से देखो। यहाँ पर लिखा ऐसा बालका, बालक को देखना है, और इसी प्रकार यहाँ भी देख सकते हो, यहाँ पर भी क्वेश्चन डायग्राम के साथ लिखा हुआ है, लेकिन मंजूषा शब्द पर फोकस करना है, इसमें जो शब्द होंगे वही शब्द आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो जैसे कि इसमें सा चटका, तो यहाँ पर कूजती आएगा, यहाँ पर लिख दिया गया है, इसमें से ही आ गया। ठीक है, अगला ऐसा दोला, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा अस्थि, इसमें से अस्थि आ गया। अगला एता बालिका, तो यहाँ पर पढ़ रही है तो आ जाएगा इसमें से पठंती। और इधर बचा क्या है, देखो ध्यान से, इधर है तो यहाँ पर हम ऐसा बालिका हंसती, हंसते आ जाएगा यहाँ पर। ठीक है ना, तो यहाँ पर इसमें से हंसत यूज किया गया, तो इसी में से आपको फिल करना होगा। ठीक है, समझ गए, आंसर साथ के साथ लिख दिया। आगे देखो ध्यान से, मैचिंग करना है। अगला मैचिंग करना है थर्ड में, तो यूयम शिक्षिकाम, तो यहाँ पर आएगा नंस्यथ। आगे वयम विमानयानम, तो यहाँ पर आएगा रचयामः। अगला युवाम कथाम, यहाँ पर आएगा कथिष्यथ। अगला आएगा अहम दूरदर्शनम पश्यामि, सीधा ही इसका मैचिंग। ठीक है ना। अगला त्वम लेखम लेखिष्यसि, तो इसका ऐसे मैचिंग करना है। ठीक है, समझ गए, ये कंप्लीट हो गया। आगे देखो फिल करना होगा, मंजूषा शब्द पर देखना, इसी में से भरना है। तो यहाँ पर आ जाएगा गुरुम, यहाँ पर इसमें से गुरुम भरा गया, यहाँ पर गुरु आएगा। अगला लिखा है, यहाँ पर आएगा पशुना, यहाँ पर पशु भी ये आ जाएगा। ठीक है, तो मैंने रेड पेन से लिख दिया, ये इसका आंसर हो गया, पर इसी में से आपको भरना होगा। तो शब्द रूप भी ध्यान से पढ़ लेना, शब्द रूप के अकॉर्डिंग आप भर पाओगे, ये चीज़ ध्यान में रखना। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। आगे देख लो ध्यान से।
सेम ऐसे पैटर्न में आपको पेपर मिलेगा। अब आगे देखो, यहाँ पर आपको दो दो ऑप्शन देंगे, कोई एक ऑप्शन फिल करना होगा। केवलम चत्वारी, कोई चार करने होंगे, पांच हैं। तो अहम इन दोनों में से आएगा नृत्यामी, त्वम इन दोनों में से आएगा पठसी, युवाम इन दोनों में से आएगा गच्छथा, वयम इन दोनों में से आएगा पठामः, सह इन दोनों में से आएगा लिखती। समझ गए, हमने भर दिया है। आगे देखो, फिर आगे ये मंजूषा दिया हुआ, इसी में से भरना होगा। तो पहले में आएगा अपि, यहाँ से अपि भरा गया, दूसरे में आएगा चा, तीसरे में आएगा एव और चौथे में आएगा वा। ठीक है, इसी में से भरना होगा। समझ गए, रेड पेन से लिखा है, रेड पेन पर फोकस करना। आगे संख्या स्थान है, संख्या शब्द लिखा, संख्या लिखनी, एक लिखा है तो एका, दो लिखा है द्वय, तीन लिखा है त्रीणि, चार लिखा है चत्वारि, दस लिखा है दस। ठीक है, तो ये Sanskrit वर्ड हो जाएगा, रेड पेन से लिखा है। आगे मैचिंग करना है, तो देखो ध्यान से, काका मीन्स कौवा, इससे मैचिंग होगा, बका मीन्स बगुला, इससे मैचिंग होगा, श्रृंगाला मीन्स सियार, इससे मैचिंग होगा। ठीक है, काका मीन्स कौवा, बका मीन्स बगुला, श्रृंगाला मीन्स सियार, तो मैचिंग करना है। ठीक है, ये हो गया कंप्लीट आठवां, समझ गए। आगे बढ़ते हैं। अब फिर से देखो आपको गद्यांश मिलेगा, एक पदेन पूर्ण वाक्यन। तो पहला एक पदेन में केवलम प्रश्न एकम, कोई एक करना होगा दोनों में से। लिखा श्रृंगाला कुत्र निवसत स्म, तो यहाँ पर लिखा एक अस्मिन वने श्रृंगाला बकाचा निवसित स्म, किसमें, वने यानी कि जंगल में, तो यहाँ पर वने आ जाएगा। अगला प्रसन्न कह अभवत, तो ढूंढो यहीं कहीं पर इसका आंसर मिलेगा, पूरी लाइन मिलेगी। प्रसन्न कह अभवत, तो ये लिखा बका प्रसन्ना अभवत, लिखा है ना ये बका प्रसन्ना अभवत, एक शब्द में बका आ गया। ठीक है, पूर्ण वाक्य केवलम प्रश्न एकम, पूर्ण वाक्य में भी केवल एक ही करना है। जैसे कि पहला है श्रृंगाला बकम किम अवदत, सियार ने बगुले से क्या कहा, तो देखो ध्यान से, तो देखो लाइन मिलेगी आधे से ज़्यादा, ये लिखा है श्रृंगाला बकम अवदत, यहाँ से लेके आपको पूर्ण विराम तक उतार देना, यहाँ तक या फिर इतना लिख दो, आपकी मर्जी है, ये आंसर हो गया। अगला वने कौ निवसता अस्म, तो यहाँ पर देखो लाइन ढूंढो, ये लिखा एक अस्मिन बने श्रृंगाला बकाचा निवसता अस्म, पूरी लाइन मिलेगी। ठीक है, पूरी लाइन उतार दिया गया, समझ गए, ये पूर्ण वाक्य हो गया, क्लियर है। आगे देखो, उचित विकल्पम, उचित विकल्पम चिनुत, उचित विकल्प का चुनाव करना है। तो पहले में अव्यय अव्ययम पदम, तो ये आ जाएगा चा, दूसरे में वने इत्रत का विभक्ति, तो शब्द रूप याद कर लेना तभी पता चलेगा, सप्तमी है वने में। ठीक है ना, क्लियर है, यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है। ठीक है, फिर आगे आपको पद्यांश मिलेगा, सेम ऐसे ही, एक पदेन, एक शब्द में आंसर ढूंढना है, केवलम प्रश्न एकम, कोई एक, दोनों में से कोई एक। वृक्षा कीदृशः, तो ढूंढो यहीं पर मिलेगा। तो यहाँ पर लिखा उन्नत वृक्षम, तो उन्नत आ जाएगा। ठीक है, अगला कुत्र प्रविशाम, तो देखो ध्यान से ये लिखा है, ये चंद्रलोकम प्रविशाम, तो चंद्रलोकम आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक शब्द में, लेकिन दोनों में से कोई एक। अगला पूर्ण वाक्यन उत्तरत, केवलम प्रश्न एकम कोई एक करना होगा। वायु विहारम कुत्र करवाम, तो ढूंढो यहीं कहीं पर मिलेगा वायु विहारम कुत्र करवाम, तो ये लिखा वायु विहारम करवाम, तो स्टार्टिंग से पूर्ण विराम यहाँ पर था, यहाँ से स्टार्ट होगा, नील गगने से लेकर आपको पूरा करवाम तक, तो नील गगने से लेकर आपको करवाम तक लिख देना है। यहाँ पर आंसर लिख दिया गया है, ठीक है। अगला चंद्रलोकम कथम प्रविशाम, ढूंढो, ये लिखा है चंद्रलोकम प्रविशाम, तो कहाँ से स्टार्ट हुआ है, कोमा यहाँ से स्टार्ट है, कृत्वा, ठीक है। तो यहाँ से कृत्वा से लेकर आपको प्रविशाम तक उतार देना है। ये हो गया पूर्ण वाक्य, समझ गए। आगे अगला थर्ड है समुचितम विकल्पम चिनुत, तो देखो ध्यान से, सीते इत पदे का विभक्ति तो संबोधन है, ठीक है ना। अगला अत्र प्रयुक्तम अव्यय पदम, तो यहाँ पर क्या है, खलु, ठीक है, राइट आंसर। आगे देखो ध्यान से, फिर से आपको नाट्यांश मिलेगा नाटक के आधार पर, पर एक पदेन पूर्ण वाक्यन वैसे ही करना है। पहला इंदिरा कुत्र गच्छति, तो ये लिखा है इंदिरा वयम विद्यालयम गच्छामः, विद्यालय आ जाएगा, विद्यालयम, ठीक है। अगला विद्यालय का संति, विद्यालय का संति लिखा है, तत्र क्रीड़ा, तत्र क्रीड़ा स्पर्धा संति, तो का संति क्रीड़ा स्पर्धा, ये आंसर हो गया एक शब्द का, ठीक है। लेकिन केवलम प्रश्न एकम को एक ही करना होगा, आपको ध्यान रखना। अगला पूर्ण वाक्य उत्तरत पूरी लाइन लिखना होगा। केवलम प्रश्न एकम कोई एक लिखा, स्पर्धा के अभ्यास संति, तो देखो पूरी लाइन आपको उतारना होगा यहाँ से, के अभ्यास संति, तो यहाँ से लेकर स्पर्धा से लेकर आपको बालकेभ्य और संति तक उतार देना है, ठीक है ना, ये लिखा गया। अगला है स्पर्धासु का अपि खेलिष्यन्ति, तो यहाँ पर देखो ये मिलेगा खेलिष्यन्ति, तो यहाँ से आपको उतार देना है पूरा, ठीक है ना। ये क्वेश्चन में वर्ड जोड़ लो, स्पर्धासु बालिका अपि खेलिष्यन्ति, या इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो उचितम विकल्पम चिनुत, उचित विकल्प का चुनाव करना है, तो इसमें आपका बा ऑप्शन राइट है, संति आएगा, इसमें आएगा लट लकार, गच्छामा लट लकार है, ठीक है, ऐसा हो जाएगा, समझ गए। ऐसे ही पैटर्न में आपको पेपर मिलेगा। आगे देखो ध्यान से, वर्ण संयोजनम कुरुत, जैसे लिखा है फ अ ल अ अम, तो बन गया फलम। इसी प्रकार ये बनेगा मयूरा, ये बनेगा सीते, ये बनेगा चालिका, ये बनेगा कुत्र, ठीक है। आगे देखो अब ये वर्ण विच्छेद करना है, तो जैसे रुचिरा, तो ये रा, फिर अक्षर के साथ आपको हलंत लगाना है, मात्रा पूरी वैसे लिख देना है, तो रा के नीचे हलंत, फिर उ आ रहा है, फिर चा पर हलंत अक्षर है, फिर मात्रा आ रही है, फिर रा पर हलंत, फिर बड़े आ की मात्रा है तो बड़ा आ लगा देंगे, ठीक है ना, ये हो गया। आगे राघवा रा हलंत, फिर प्लस बड़ा आ रहा है आ लगा दिया, प्लस घा अक्षर है आधा है तो हलंत, फिर प्लस आ आ रहा है, फिर वा हलंत अक्षर है, फिर अ अ लगा दिया। ऐसे ही आपको करना है। तो मैंने इनके आंसर लिख दिया, जैसे प हलंत, फिर पठ आ आ रहा है आ, फिर प्लस, फिर ठा आया हलंत लगाओ, फिर प्लस आ, फिर ना आया हलंत लगाओ, फिर आ बीच में हाइड है आ लिखा, फिर प्लस म ठीक है ना, हलंत, ये बन गया। इसी प्रकार ये बन जाएगा। तो यहाँ पर आंसर लिखे गए हैं, ठीक है ना। तो ये वर्ण विच्छेद होता है और ये वर्ण संयोजन होता है। इसमें जोड़कर लिखते हैं, इसमें तोड़कर लिखते हैं, ये चीज़ ध्यान में रखना। एक एग्जाम्पल समझ लो, जैसे लिखा है रा मह, तो देखो जो अक्षर है रा, उस पर आपको हलंत लगाना, फिर मात्रा बड़े आ की है, आ लगा दिया, फिर अक्षर माँ आ गया, हलंत लगाओ, फिर अह आ रहा है तो अह, तो ये बन जाएगा रामः। अगर जोड़ के लिखोगे तो आपका क्या हो जाएगा, वर्ण संयोजन, और तोड़ के लिखोगे तो वर्ण विच्छेद हो जाएगा। इसी एग्जाम्पल का ध्यान रखना, प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। तो टोटल मैंने पूरा पेपर कंप्लीट कर दिया, समझ गए। फिर से एक बार देख लो आंसर के साथ साथ, ठीक है, आंसर साथ में लिखे हैं और सेम पैटर्न में आपका पेपर आएगा, ऐसे ही आपको ढूंढना होगा, अच्छे से करके आना, ठीक है। आंसर साथ में मैं लिख दिया हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। ऐसे देख लो, सेम ऐसे पैटर्न में आपको पेपर मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखना। रेड पेन से जो लिखे गए हैं उसी पर आपको फोकस करना है, वही आपके आंसर हैं, ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। जो रेड पेन से नहीं लिखे गए हैं उन पर आपको फोकस नहीं करना है। बाकी इस चैनल पर जो पेपर आपके हो जाते हैं उनके आंसर भी अपलोड हो जाते हैं, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो अच्छा लगे तो, ठीक है। वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया करो ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.